bihar के Muzaffarpur जिले के किसान रामनंदन प्रसाद अपनी अनोखी खेती के लिए सुर्खियों में हैं। साल उन्नीस सौ निन्यानवे में गणित में एम एस सी करने वाले रामनंदन ने सरकारी नौकरी ना चुनकर खेती का अपनाया रास्ता। भीषण गर्मी वाले इलाके में सेब की खेती कर हासिल की सफलता और कमा रहे लाखों रुपए।
नमस्कार, स्वागत है Krishi Jagran के खास प्रसारण में। आज हम Muzaffarpur के सकरा प्रखंड में हैं। सकरा प्रखंड के रामनंदन प्रसाद जी जो समेकित खेती प्रणाली को लेकर Muzaffarpur ही नहीं bihar में एक अलग पहचान बना रहे हैं। हम लोगों ने केवल किताबों और अपने अखबार के साथ साथ तमाम प्रोजेक्टों तक ही समेकित खेती प्रणाली को देख रहे थे, लेकिन गन्नीपुर बेझा के इस फार्म हाउस जो बेझा फार्म हाउस है उस पर तमाम समेकित खेती प्रणाली को धरातल पर भी देखने को मिलेगा। सेब की खेती को लेकर कैसे इन्होंने उन चीज़ों को छोड़कर आगे बढ़ रहे हैं, कैसे सेब की सफल खेती कर रहे हैं, कितनी लागत लग रही है, इन तमाम सवालों को लेकर विस्तारित हम बातचीत करेंगे।
मैं रामनंदन प्रसाद बेझा फार्म के इस सेब के बगान में आप सभी किसान भाइयों का हार्दिक अभिनंदन करता हूं, स्वागत करता हूं एवं Krishi Jagran एवं उनके टीम को भी बहुत बहुत धन्यवाद देता हूं कि इतने व्यस्त समय में निकाल करके यहां पे हमारे फार्म पे आए हैं। इसके लिए उनका भी हम बहुत बहुत आभार प्रकट करते हैं।
जी, ये कब सेब का बगान आपने लगाया था?
ये हमने नवंबर दो हज़ार इक्कीस में लगाया था।
कैसे पूरे सेब की जो प्रक्रिया रही आपको लगाने का, क्योंकि कई सारे मित्र रहे हैं सेब की खेती को लेकर, आप उन तमाम मितों को पीछे छोड़कर सेब की खेती किए हैं, तो क्या क्या सवाल आ रहे थे और कैसे इस मित से आप निकल पाए, क्योंकि आपने सफलताएं पाई है सेब की खेती को लेकर।
हम हमें भी लगाने से पहले ये भ्रम था कि जनरली himachal pradesh और जम्मू कश्मीर जो ठंडे प्रदेश है वहाँ पे सेब की खेती होती है, लेकिन यूट्यूब और कुछ लोगों के माध्यम से जानकारी मिली कि जो नए वैरायटी जो रिसर्च सेब के प्लांट आए हैं, हरिमन निन्यानवे है, अन्ना है, डोरसेट है, ये सब गर्म प्रदेशों में जो पचास डिग्री सेल्सियस तक हो सकते हैं। तो हमने नवंबर दो हज़ार इक्कीस में इस पौधे को लगाया और तीन वर्षों में इसमें दो दो साल के बाद ही फल आना शुरू हुआ था, लेकिन बहुत कम फल थे। लेकिन इस बार तीसरे वर्ष में बहुत अच्छा फल आया है। और ये जो भ्रम था कि गर्म प्रदेशों में सेब की खेती नहीं होगी, तो जो एक सामने आपके उदाहरण है जो इसमें पौधे का भी ग्रोथ बहुत अच्छा है और फल भी अच्छे आए हैं।
क्या लागत है सेब की खेती करने में, क्योंकि आपने तीन साल की सफल एप्पल की खेती की है, सेब की खेती की है।
जी, हमने एक सौ पौधा लगाया है। एक सौ पौधा को लगाने में हमें पचास हज़ार रुपये का लगभग खर्च आया है।
पौधे कितने में आए और किधर से लाए आप?
पौधा का तीन सौ रुपया प्रति पौधा पड़ा था। इसके अलावे हम प्राकृतिक खेती करते हैं तो घन जीवामृत, जीवामृत का खर्च और लेबर कॉस्ट आया था। इसके अलावे इसमें प्रति वर्ष जो खर्च आते हैं, जो हम इसके ज़मीन में नीचे सब्जी या कुछ अन्य चीज़ों का उत्पादन करके उस खर्च को हम पूर्ति कर लेते हैं।
पौधा अगर कोई किसान लेना चाहे, पेड़ कहीं कोई किसान लेना चाहे तो वो किधर से ले सकते हैं? आपने किधर से लिया? क्योंकि आपका तो सफल सेब की खेती हो रही है।
जी, हमने खेसराही पातेपुर वैशाली के एक संजय कुमार सिंह हैं, उनसे पौधा लिया था। उनसे भी पौधा प्राप्त कर सकते हैं, हमसे भी संपर्क कर सकते हैं पौधा के लिए। और राजकिशोर सिंह नरौली के हैं, जो एप्पल मैन के नाम से bihar में मशहूर है, उनके यहाँ से भी पौधा प्राप्त कर सकते हैं।
जी, और ये कमर्शियल लेवल पे आप क्या खेती कर पा रहे हैं या अपने निजी तौर पे या निजी इस्तेमाल में ही अभी तक सेब ले पा रहे हैं?
जी, पिछले वर्ष तो हमने निजी इस्तेमाल में ही लिया था, चूँकि फल कम आए थे, लेकिन इस बार हम कमर्शियल रूप में इसका मतलब व्यापार करेंगे। और इसके अलावा अगले वर्ष से मुझे उम्मीद ही नहीं, पूरा भरोसा है कि अच्छा रिटर्निंग हमें प्राप्त होगा।
कई इससे पहले भी मैंने पूछा कि आ, कहा कि कई मित्र रहे हैं, कई अफवाहें रहे हैं, उन अफवाहों से आपने आगे बढ़े हैं, तो उन किसान भाइयों के लिए क्या आपका शब्द रहेगा, उन किसान भाइयों के लिए क्या मैसेज रहेगा जो किसान भाई एप्पल की खेती करने से पहले भ्रमित हैं या एप्पल की खेती करने के लिए उन्हें कहीं से कहीं से प्रेरणा नहीं मिल पा रही है?
हम लोगों ने कहावत सुना है कि हाथ कंगन को आरसी क्या, सामने है प्रत्यक्षं किम प्रमाणम। सामने आपके पौधा है, फल आया हुआ है, तो ये सब दिग्भ्रमित को तोड़ करके किसान भाई इसकी खेती कर सकते हैं और अच्छा मुनाफा प्राप्त कर सकते हैं।
पूरे सेब की जो प्रक्रिया रही आपको लगाने का, क्योंकि कई सारे मित्र रहे हैं सेब की खेती को लेकर, आप उन तमाम मितों को पीछे छोड़कर सेब की खेती
पौधे को लगाया और तीन वर्षों में इसमें दो दो साल के बाद ही फल आना शुरू हुआ था, लेकिन बहुत कम फल थे। लेकिन इस बार तीसरे वर्ष में बहुत अच्छा फल आया है। और ये जो भ्रम था कि गर्म प्रदेशों में सेब की खेती नहीं होगी, तो जो एक।
अफवाहों से आपने आगे बढ़े हैं, उन किसान भाइयों के लिए क्या आपका शब्द रहेगा, उन किसान भाइयों के लिए क्या मैसेज रहेगा जो किसान भाई पर अपना कोई सुझाव देना चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर दें। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करते हुए अपने दोस्त, अपने परिवार में भेजना ना भूलें। साथ ही अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। और फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।